हालो दोस्तों वर्ट्वस चैनल में आपका स्वागत है आई वी पेस आरादवी क्लब प्री 2019 का एक्जाम और हो चुका है छे सिप्टों में आई थिंक के एक्जाम हुआ कल दो सिप्टी सेवंटेंथ को आज 18 अगस्त को क्यार सिप्ट हुए है एक्जाम में स्लाइट चेंज थे बड़ पड़ा कोई चेंज नहीं था वो रॉनने से एक जैसा सा लेवल आया एक लास्ट वाले बच्चे जरूर काफी बच्चों का कमेंट सेक्शन में कमेंट मिला है कि एक पजल उनको गलत लगी तो ओविस है अगर इस सिप्ट में जो भी बच्चे रहे होंगे उनको नुकसान हुआ है डेफिनेटली बोनस मार्क्स तो मिल जाएंगे लेकिन अगर पजल उनको गलत लगी है तो उसने टाइम उनका ज्यादा लिए और उनको लोस हुआ टाइम अगर पजल गलत है बोनस मार्क्स मिल जाएंगे आपको बट जो वो टाइम लेके चलीगी बाद तो उसने पजल को निकाल ले में वो गलत उनको लगी है तो उसने टाइम जा रहा है तो उसका कोई मतलब नहीं निकला है आपका और फिर वो नुक्षान काफी बच्चों के कवेंट में लेया है बाकी पेपर का पेटर्न बहुत चेंज नहीं था और अगर आप पिछली साल का भी दो जार ठारा का भी एक्जाम देखें आई वी पेस क्लाइब प्री का तो उसका लेवल भी मोर और लेस है साही था कोई असा नहीं है कि इस वार जैसे बच्चे के रहें बहुत आसान है अब हो जादा वो उनके अटेम्ट से किछली बार भी अटेम्ट हो थे काफी स् कम है तो डिफनेटली नम्मर ओफ कडिडेट जो सलेक्ट होंगे वो कम होंगे तो कहीं भी किसी भी एंगल से परसेंटेज जो कटोफ है वो गिरने का तो प्रशन ही नहीं है बढ़ने की ही उमीद है क्योंकि पिपर के लेवल में कोई चेंज हुआ नहीं कुम्पिटिशन ब नहीं और रहेगा ही ने एक कभी बच्चे कमेंट सेक्शन में दे और हैं भी मैंने से वंटी त्री आटेंप्र किये मैं इस्टीटो्या किया मैंने सम devoted site safety तो मुझे मैं की छिरे स्थोने 7TP प्लस मैं तो यह खईएनग प्रिपेमीं करने चीए विस आपका सेलक्शन BS2 यह पर जो भी आप preparation करोगे ultimately आप बैंकिंग और इंशुरेंस सेक्टर की exams की preparation कर रहे हैं जो भी preparation करोगे उसमें नया क्या करोगे ऐसी क्या preparation करोगे आप जो आपके काम नहीं आईडिया गीटी upcoming जो exam आपके आईडिया गीटी तो exam में हर चीज आपके काम आणी है तो preparation आप कीजी ऐसा कुछ नहीं और रिजल्ट का वेट भी मत कीजी इसके लिए चली अब अगर अपने पिछली साल का एक थोड़ा सा एक बार नजर मारें तो आप देखो पिछली साल की कटोफ है 2018 2018 प्रीक की ये कटोफ है इसमें आप देखें सबसे ज़्यादा इसमें के एक हरियाणा वा इमाचल इनकी सबसे ज़्यादा रही थी तो हरियाणा आपका का हुआ ये हरियाणा वा 76.25 इमाचल 77.5 देन बिल्कुल नेक टूनेक पंजाब 74.75 और इसके अलावा वेस्ट पंगाल 75.25 आप ये चार स्टेट देखो तो एक तरह से ये इसको भी आप 75 में लओ तो 75 प्लस में भी चार स्टेट ती अब जिससे इमाचल में आपका 77.5 कटोफ वेई है तो आप मान के चलिए 40 आप उटेखने और अप को सकते हैं, जार्खन को करनाट को कर सकते हैं, करनाट को कर सकते हैं, तेलंगाना को कर सकते हैं, महरास्तर भी नई है तिप्रा नोर्थ इस्ट का तो प्रेडेक्शन बड़ा ठफ है गुजरात है यह स्टेट्स आपको दिखेंगे लो रिजोन में बाकी एवरेज जोन लेकिन अब जैसे अपने इस साल का 2019 की अगर अपने चर्चा करें तो आप देखेंगे कि इसमें ज्यादातर में विकेंसीज डिक्रीज हुई है अब के इमाचल परदेश महरास्त्र दो में कोई चैंज नहीं है बड़ा इमाचल परदेश और महरास्त्र में विकेंसीज हुई है उत्राखंड में डिक्रीज हुई है जारखंड की आइधिंक साइद निली रिकोर्ट हुई अभी तक और जिन में इंक्रीज हुई है उसमें अरियाडा में स्लाइटली इंक्रीज है जैंड के में है गुजरात में और एमपी में इनमें स्लाइटली इंक्रीज एक के अपने एक छोटा सा अनेलेसिस बनाया है जैसे मैं अगर इनको तीन जोनों में बाढ़ एक तो ओगे आपका हाइर जोन जहां ज्यादा कटोफ रेने की संभावना है और इसको मैं रखूँगा कटोफ कितनी अराउंड 75 दो 74 तो 77 तक का जो आपका जोन है इसमें मैं रखना चाहूँगा जो आपका हाइर जोन है उसमें नोर्थ पुरा है हिमाचल पर्देश है दैन हरियाना है हरियाना के बाद आपका पंजाब है पंजाब के बाद आपका वेस्ट मंगाल है वेस्ट मंगाल के बाद इसमें अब की बार आपको यूपी क्योंकि या वेकेंसिज बहुत कम है यूपी भी इसमें आपको मिलने से ये and then आप देखें तो राजस्थान और केराला यह सब आ एक अबने देखें जो जो अपर से नीचे वाला इवरेज जोन जिसको अगर मैं करना जाओ इवरेज जोन में आपका इसमें भी खुद ज्यादा कोई यह नहीं है कि भुद कम कोई मिल जाएगा मैं यह मान के चलू कि 71 to 74 के आसपास के जो इस्टेट्स है अलांकि कम की बिहार और आंदर प्रदेश यह आपको इस 71 से 74 के बीच की जोन में मिलने की संभावना है देन एक जो लोवर जोन है जहां कम जाएगी जाने की संभावना अलांकि बहुत बड़े अब की बार की प्रिपर का लेवल के साथ ही तो किन सीज रिडिउस होगी और साथ ही तमिल नाडू के बाद आप देखोगे करनाटक हर बैंकिंग एक्जाम में आप देखोगे तमिल नाडू करनाटक देन गुजरात आसाम यह क्या इस तरह के और नौर्थ इस्टोवेस बट यह सब क्या नीचे की तरफ ही आपको मिलते हैं और तेलंगाना तेलंग गाना और 36 इस्टेट यह इस्टेट्स आपको कम की तरह बहूं लेस देन 71 मैं यह नहीं कहूंगा कि यह आपकी बार आपको कोई बहुत नीचे मिलेंगे लेकिन लेस देन 71 में और I think अपकी बार 68 से 71 के बीच में ही यह सब निकल जाने चाहिए उससे नीचे जाने की स पिसली बार तिरपुरा की अबनॉर्मल लो थी तो उनका तो प्रेडेक्शन बड़ा टफ होता है लेकिन बाकी जो है उनमें और आप जनरल बेंकिंग सेंट्री के एक्जाम्स को भी आप देखेंगे तो इनमें यह आपके जो नोर्थ वाले स्टेट्स हैं आपका लेकिन इस बार मुझे लग रहा है कि राजस्तान अबरेक्शन बार में नहीं जाके उपर की तरफ है उसका मोमेंट हो जाएगा वहाँ वेकेंसी ज्यादा नहीं है और वो भी ऊपर की तरफ ही निकले तो यह एक थोड़ा सा मैंने बनाया है कि जो जिसमें पिछले साल की कट ओफ प्लस जो बच्चों के अटेम्ट आ रहे आज चल अच्छा दूसरा एक में और आपसे सेर्ट करना चाहूँगा इसमें अब की बार जैसे OBC है, SC है, ST है उनकी भी कट ओफ बहुत नीचे नहीं जाने वाली है बेनिफिट डेफिनेटली कुछ सटेन बेनिफिट्स तो मिलेंगे, जिसे EWS केटेगरी है, कुछ से स्टेट्स ऐसे हैं, जहां EWS केटेगरी का, जहां अर्बन एरिया ज्यादा है, बड़ा टफ है वो उस फोर्मेट में आना, तो वहां अब नोर्मली डाउन चला, EWS केटेग EWS केटेगरी का सट्रिविटी नहीं बन रहा है, जो भी अधिकारी है, वो उसको लिंग और ओन कर रहे हैं, बना नहीं रहे हैं, तो EWS केटेगरी जो है, क्योंकि EWS केटेगरी को आप इन डेटेल में अगर देखेंगे, और जो उसकी क्रिटेरियाज हैं, उनमें फिट होना बहुत टाफ है, तो कम लोग उसमें, अगर आप सही से को बनाएंगे, पूरा सर्वे करके, तो उसमें EWS में नहीं आते हैं, तो जिन बच्चों के पास EWS केटेगरी है, I think OBC से मच मच बेटर रहने वाले हैं, रहेंगे, बाकि आप देखेंगे कि इसमें S.C.S.T. का भी का गैप है, वो आपको बड़ा नजर आएगा, जैसे ही पेपर का लेवल मोडरेट होने लगेगा, तो ये गैप रिड्यूस होता जाएगा, तो इस बार मैं कमेंट सेक्चन में काफी बच्चों के S.C.C. कंडिडेट्स के ये कमेंट्स आ रहें कि मैंने 73 अटेम्ट किये, म मुझे मेंस के लिए प्रिपरेशन करनी चीए या नहीं करनी चीए, तो इससे आप अंधाजा लगाओ कि केटेगरी में और जेनल में डिफरेंस रहेगा, मैंने करना नहीं रहेगा, बट बड़ा नहीं रहेगा, क्योंकि पेपर का लेवल ऐसा नहीं था, सभी कर पा रहे थ तो यह जाते जाते में एक चीज़ आप सभी से जरूर करना चाहूँगा, कि बिल्कुल भी आपका 70 प्लस अटेंट जिन भी बच्चों के हैं, किसी भी स्टेट से हुआ, लग 70 प्लस जिसने 72, 3, 4, 5 त यह हैं, उनको प्रिपेरेशन जरूर शुरूर करनी सी, कई बार यह लगता है आपको, बहुत बच्चों से silly mistakes भी हुई होगी, जैसे fourth shift के बच्चे हैं, और जो उसे एक wrong puzzle बता रहे हैं, आप definitely बानके चलिए कि उसे अगर वो wrong puzzle थी, तो attempts definitely कि रहे हैं, क्योंकि उस puzzle ने उनका time लिया, एक दो slot, I think आज second या third में भी एक slot के बच्चों का comment था क लेंग दी था पहले की शिप्टों से, वहां भी attempts कि रहे होगा, अलागि normalization भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन फिर भी, ऐसा नहीं है कि सभी states की कोई 77 या 78 कोई, ये cut off जाएगी, इची भी जाएगी, तो और preparation आप जो भी करेंगे शुरू, इसे को लोग सापका नहीं हो विशी थैयरी जरूर एपिजिए, एफ बुदा नहीं हो जो शोया है येची विए जी, वैख बूद्सेश्यों हम ब्यूद्सेश्यों है, विए आठ रूंट्सट्र रही जाएग्छन याज़ून, और रूंट्सेश्यों है।